जी हां दोस्तों, आखिरकार भारत और जिम्बाब्वे की टीम के बीच आज खेले गए वनडे मुकाबले में भारतीय टीम लगभग तीन सौ छप्पन रन बनाते बनाते इस मुकाबले को हार ही चुकी थी। लेकिन फिर शिखर dhawan और deepak hooda की शतकीय पारी की बदौलत भारत ने अंतिम ओवर में सांस रोक देने वाले मुकाबले को तो पलटाई। और इस दौरान हम आपको बता दें कि शिखर dhawan, ishan kishan और deepak hooda की वो रोंगटे खड़े कर देने वाली बल्लेबाजी तो आज के इस हाईलाइट वीडियो में हम आपको बताएंगे ही, तो आप सभी बिल्कुल बने रहिएगा अंत तक इस वीडियो में। लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर आप भी भारतीय टीम की जीत से खुश हो तो आप अभी इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और आप भी हमें नीचे कमेंट में बताइएगा कि भारत और जिम्बाब्वे की टीम में से आप किस टीम को ज्यादा मजबूत मानते हो। अपनी कीमती राय हमें जरूर बताइएगा। तो चलिए अब आपका ज्यादा समय ना लेते हुए शुरू करते हैं वीडियो को। दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता ही कि जिम्बाब्वे के खिलाफ तीन मैचों की वनडे सीरीज खेलने के लिए भारतीय टीम जिम्बाब्वे पहुंच चुकी है और ऐसे में दोस्तों आज हम सभी को हजारे स्पोर्ट्स क्लब स्टेडियम पर रोमांचक वनडे मुकाबला खेला जाता हुआ नजर आया, जहां आज के इस मुकाबले में जिम्बाब्वे की टीम के कप्तान रेजिस चकावा ने टॉस जीता और टॉस जीतने के साथ ही चकावा ने पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया। जहां आज के इस मुकाबले में जिम्बाब्वे की टीम ने पहले बल्लेबाजी करते हुए पचास ओवर में चार विकेट के नुकसान पर भारतीय टीम के सामने तीन सौ पचपन रन बनाए और भारतीय टीम को लक्ष्य मिला तीन सौ छप्पन रनों का। हालांकि दोस्तों तीन सौ छप्पन रन बना पाना इस स्टेडियम पर काफी ज्यादा मुश्किल था और जैसे जैसे मैच अंतिम ओवर की तरफ बढ़ रहा था और वैसे वैसे भारतीय टीम हारने की दिशा में चल पड़ी थी। लेकिन दोस्तों यहां पर शिखर dhawan और deepak hooda ने अंत तक टिककर भारत को ऐसी चमत्कारी जीत दिलाई जिसकी उम्मीद ना तो हमें थी और ना ही आपको। अगर हम बात करें पूरे ही मुकाबले के बारे में तो दोस्तों आइए पहले हम आपको जल्दी से बता देते हैं कि आखिरकार जिम्बाब्वे की टीम की बल्लेबाजी कैसी रही थी। दरअसल दोस्तों जिम्बाब्वे की टीम की तरफ से आज ओपनिंग करने के लिए उनके दो धुरंधर बल्लेबाज तदीवा नाशे मारूमानी और ताकू दजवा नाशे कैतानू मैदान पर बल्लेबाजी के लिए उतरे, जहां आज के इस मुकाबले में पहला बड़ा विकेट कैतानू के रूप में जिम्बाब्वे की टीम का गिरा, जो कि मात्र पांच गेंदों में तीन रन बनाकर ही पवेलियन लौटे और उनको कुलदीप यादव ने DeepakChahar के हाथों कैच आउट करवा दिया, जैसा कि आप सब यहां पर स्कोर कार्ड में भी देख सकते हो। तो वहीं दोस्तों ताकुदनाशे कैतानू का विकेट गिर जाने के बाद फिर मैदान पर उतरे इनोसेंट कायाज, जहां आज के इस मुकाबले में इनोसेंट कायाज ने तदीवानाशे मारूमानी के साथ मिलकर शतकीय साझेदारी की और इस दौरान मारूमानी ने आज सैंतालीस गेंदों में अट्ठावन रन बनाए। तो वहीं इनोसेंट कायाज ने चौरासी गेंदों में एक सौ चार रनों की पारी खेली। हालांकि दोस्तों इनकी बल्लेबाजी से जिम्बाब्वे की टीम को पहला विकेट गिर जाने के बाद काफी अच्छी शुरुआत मिल गई थी। हालांकि इन दोनों के आउट हो जाने के बाद फिर मैदान पर उतरे वेस्ली मेदवेर और SikandarRaza, जहां आज के इस मुकाबले में वेस्ली मेदवेर ने छब्बीस गेंदों में मात्र सत्ताईस रन बनाए, तो वहीं SikandarRaza ने एक सौ सात गेंदों में सबसे ज्यादा एक सौ पच्चीस रनों की पारी खेली। तो वहीं दोस्तों वेस्ली मेदवेर के आउट हो जाने के बाद कप्तान रेकिस चकावा ने अट्ठाईस गेंदों में छत्तीस रनों की पारी खेली, जिसके चलते टीम पचास ओवर में चार विकेट के नुकसान पर तीन सौ पचपन रन बना पाने में कामयाब हो सकी। तो वहीं दोस्तों भारत की गेंदबाजी में सबसे ज्यादा विकेट आज MohammedSiraj ने लिए, जिन्होंने दो विकेट हासिल किए। तो वहीं कुलदीप यादव और दीपक chahar को एक एक विकेट मिला। और इसी के साथ फिर जब मैदान पर बल्लेबाजी करने के लिए भारतीय टीम के बल्लेबाज उतरे तीन सौ छप्पन रन बनाने के लिए, तो यहाँ भारत की तरफ से आज पारी की शुरुआत की शिखर dhawan और शुभमन गिल ने, जहां इन दोनों ही बल्लेबाजों ने ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी करना शुरू कर दिया। और इस दौरान शुभमन गिल और शिखर dhawan ने देखते ही देखते मात्र आठ ओवर के भीतर ही पचास रन की साझेदारी भी कर ली थी। लेकिन दोस्तों इसी बीच पहला बड़ा झटका भारत को शुभमन गिल के रूप में लगा, जो कि चौंतीस गेंदों में बयालीस रन बनाकर आउट हुए, जैसे कि आप सब यहां पर देख सकते हो, और उनको ब्रैड इवंस ने ल्यूक के हाथों कैच आउट करवाया। तो वहीं दोस्तों ये पहला बड़ा विकेट गिर जाने के बाद फिर तीसरे नंबर पर बल्लेबाजी के लिए उतरे ishan kishan, जहां ishan kishan और शिखर dhawan पारी को आगे बढ़ा ही रहे थे। लेकिन इस दौरान भारत को दूसरा बड़ा झटका ishan kishan के रूप में लगा, जो कि सत्तावन गेंदों में छियासी रन की पारी ही खेल सके। हालांकि वो अपने शतक से तो चूक गए। हालांकि उनकी छियासी रन की पारी की बदौलत भारतीय टीम लक्ष्य के एकदम करीब पहुंचती चली जा रही थी। हालांकि फिर ishan kishan के आउट हो जाने के बाद मैदान पर उतरे संजू सैमसन का खराब फॉर्म जारी रहा, जिन्होंने मात्र उन्नीस गेंदों में चौबीस रन ही बनाए। और राहुल त्रिपाठी जिन्हें आज टीम में मौका दिया गया था, वो बीस गेंदों में ग्यारह रन बनाकर ही पवेलियन चलते बने। हालांकि दोस्तों अभी भी मैदान पर शिखर dhawan और deepak hooda टिके हुए थे और इन दोनों ही बल्लेबाजों से उम्मीद थी कि ये किसी भी हाल में भारतीय टीम को जीत दिलाएंगे, और ऐसा ही होता हुआ हमें अंतिम ओवर तक नजर भी आया। दरअसल दोस्तों इस दौरान जहां शिखर dhawan ने मात्र एक सौ सात गेंदों में अपना शतक पूरा किया और अपने शतक के दौरान उन्होंने दस चौके और दो बड़े छक्के लगाए, तो वहीं deepak hooda ने भी ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करते हुए मात्र अट्ठावन गेंदों में चौरासी रनों की पारी खेली, जिसकी बदौलत भारतीय टीम अंतिम ओवर की अंतिम गेंद पर छक्का लगाकर इस मुकाबले को deepak hooda और शिखर dhawan की बदौलत जीत सकी। तो ऐसे में दोस्तों यहाँ पर भारतीय टीम के बल्लेबाजों का शानदार प्रदर्शन देखने के लिए मिला, जहां शिखर dhawan, ishan kishan और deepak hooda की बदौलत यहां भारतीय टीम ने जीत हासिल की। बाकी दोस्तों हम आपको बता दें कि भारत और जिम्बाब्वे की टीम के बीच खेला गया ये पहले वनडे मुकाबले से ठीक पहले का इंट्रा स्क्वाड अभ्यास सत्र का मुकाबला था, जिसमें आज भारतीय टीम ने दमदार प्रदर्शन कर कर इस मैच को जीता। बाकी अब आप सभी की क्या राय है भारत और जिम्बाब्वे की टीम के बीच खेले गए मुकाबले के बारे में, और आपके अनुसार आप किस बल्लेबाज और गेंदबाज की बल्लेबाजी और गेंदबाजी को देखकर उसको दस में से दस नंबर दोगे, शिखर dhawan या फिर deepak hooda या फिर ishan kishan को? अपनी कीमती राय हमें नीचे कमेंट में जरूर बताइएगा। दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता है कि भारत और ऑस्ट्रेलिया की टीम के बीच में आज टी ट्वेंटी मुकाबला खेला गया, तो वहीं दोस्तों इस मुकाबले में ऑस्ट्रेलिया टीम के कप्तान एरन फिंच ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया और भारतीय टीम के सामने पहले बल्लेबाजी करते हुए बीस ओवर में चार विकेट के नुकसान पर ऑस्ट्रेलिया ने दो सौ ग्यारह रन बनाए और भारतीय टीम को लक्ष्य दिया दो सौ बारह रनों का। हालांकि दोस्तों दो सौ बारह रन आज मैदान पर बना पाना भारतीय टीम के लिए काफी बड़ी चुनौती थी और ये मुकाबला जैसे जैसे आगे बढ़ता रहा वैसे वैसे ही ये इतना रोमांचक हो गया कि भारतीय टीम किसी भी हाल में मैच जीत ही नहीं सकती थी। लेकिन दोस्तों फिर hardik पांड्या, दिनेश कार्तिक ने मैच ऐसे पलटा कि देखकर ना तो हमें विश्वास हुआ और ना ही आपको। दरअसल दोस्तों हम आपको अगर पूरे मैच के बारे में बताएं तो पर स्कोर कार्ड में भी देख सकते हो। दरअसल दोस्तों यहाँ डेविड वार्नर सैंतालीस गेंदों में सतहत्तर रन बनाकर आउट हुए, तो वहीं ये दो बड़े विकेट गिर जाने के बाद स्टीव स्मिथ मैदान पर आए, जहां मिचेल मार्श ने पांच गेंदों में तेरह रनों की पारी खेली, तो वहीं स्टीव स्मिथ ने बारह गेंदों में तेईस रन बनाए, जैसा कि आप यहां पर देख भी पा रहे होगे। तो वहीं फिर ग्लेन मैक्सवेल और मार्कस स्टोइनिस पारी को संभालने के लिए आए, जहां ग्लेन मैक्सवेल बाईस गेंदों में चौदह रन, तो वहीं मार्कस स्टोइनिस दस गेंदों में बीस रन बनाकर पवेलियन लौटे। और इसी के साथ ऑस्ट्रेलिया की टीम ने बीस ओवर में चार विकेट के नुकसान पर दो सौ ग्यारह रन बनाए और भारतीय टीम को लक्ष्य मिला दो सौ बारह रनों का। तो वहीं दोस्तों गेंदबाजी में BhuvneshwarKumar ने दो विकेट लिए, तो वहीं युजवेंद्र चहल को भी दो विकेट मिले। और इसके बाद rohit sharma और ishan kishan का बल्ला खूब जोरों से चलता हुआ दिखाई दे रहा था। लेकिन दोस्तों इसी बीच भारत को पहला बड़ा झटका ishan kishan के रूप में लगा, जो कि बाईस गेंदों में इक्यावन रन बनाकर आउट हुए, जैसा कि आप सब यहाँ पर देख भी पा रहे होगे। तो वहीं ishan kishan के आउट हो जाने के बाद फिर मैदान पर उतरे deepak hooda, जहां deepak hooda और rohit sharma पारी को संभाल ही रहे थे। लेकिन इसी दौरान rohit sharma सत्रह गेंदों में चालीस रन बनाकर पवेलियन लौटे।
तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम बात करते हैं अगली खबर के बारे में। जो अगली बड़ी खबर निकल कर आ रही है वो ये है।
rohit sharma का भी एक बड़ा बयान सामने आ गया। दरअसल दोस्तों यहाँ पर rohit sharma ने कहा कि मोहम्मद शमी जैसे खिलाड़ी हमारी टीम के लिए ना सिर्फ जरूरी हैं, बल्कि टीम में संतुलन बनाए रखने के लिए भी मोहम्मद शमी, जसप्रीत bumrah जैसे खिलाड़ियों को शामिल होना चाहिए। हालांकि एशिया कप कोई छोटा टूर्नामेंट नहीं होता, यहाँ पर हम पाकिस्तान और अनेक मजबूत टीमों के साथ भिड़ते हैं। हालांकि पहला ही मैच जब आपका पाकिस्तान की टीम के साथ हो तो आपको पूरी तैयारियां कर कर रखनी होती है।
उम्मीद है कि आपको दिखाई गई जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना, जिससे कि जो आगे की अपडेट होंगी वो आप सभी को सबसे पहले चैनल पर देखने के लिए मिलती रहे। तो मिलेंगे अगली एक और ऐसी जानकारी में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।